नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे शेयर के बारे में जिसमें लगातार अपर सर्किट हिट कर रहा है, जो कि हमारा रिलेटेड है वैक्सीन बनाने से रिलेटेड। ये पोलियो वैक्सीन भी बनाती है और बहुत सारे फार्मा प्रोडक्ट बनाते हैं। मतलब ये एक फार्मा कंपनी है और पीएसयू फार्मा कंपनी है। तो समझ सकते हैं कि जो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है वो भी इसके पीछे है और ये स्टॉक्स लगातार अपर सर्किट को हिट किए जा रहा है और एक छोटा सा पायनी शेयर है। चलिए हम इस वीडियो में इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, ये पायनी शेयर कितना बेहतरीन रिटर्न आपको दे सकता है या नहीं दे सकता है, दोनों के बारे में चर्चा करेंगे, पॉजिटिव और निगेटिव रिस्पेक्ट की। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है हमारा वो शेयर जिसके बारे में हमने बात किया कि ये लगातार अपर सर्किट को हिट कर रहा है। देख सकते हैं 30 जून को, फिर यहाँ पर 1 जुलाई को, फिर यहाँ पर 2 जुलाई को, फिर यहाँ पर 3 जुलाई को लगातार अपर सर्किट ये हिट किए जा रहा है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो है अभी मात्र 5 दिन में 22% का रिटर्न दे चुका है अपने इन्वेस्टर को। तो इतना बेहतरीन शेयर है और इसका काम क्या है, ये हमारा एक बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि पीएसयू सेक्टर से है, मतलब ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंपनी है। ये बहुत सारे फार्मा प्रोडक्ट बनाती है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए आपको कि जो Bharat immunological and biological corporation है, ये हमारा इंडिया बेस्ड बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि बहुत सारे फार्मा प्रोडक्ट जैसे जिंक टैबलेट हो गया, ट्रीट कॉमन कोल्ड हो गया, जो कॉमन कोल्ड है उसका, लंग इन्फेक्शन का, मलेरिया का, अस्थामा का, तो ये सारे प्रोडक्ट बनाती है। लेकिन इसके साथ दिक्कत क्या है, वही पीएसयू सेक्टर होने का। मतलब ये जो पीएसयू सेक्टर का है स्टॉक्स परफॉर्म क्यों नहीं करता है, क्योंकि वो प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाती है। तो वही बस इसमें प्रॉफिट जनरेट होने लगे तो जो कोरोना वायरस का इफेक्ट है, जो कोरोना वायरस का स्प्रेड है, वो एक उम्मीद जगाया है इसके इन्वेस्टर को कि ये कंपनी अब प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बन जाएगी। तो देख सकते हैं ये इसका 52 वीक लो है 5 रुपीज़ 41 पैसा, वहाँ से 16 रुपीज़ 48 पैसा जा चुका है, मतलब 300% का रिटर्न ये दे चुका है इन्वेस्टर को। तो ये टिल डेट में यहाँ पर देखिए इसका जो 5 रुपीज़ 41 पैसा है, वहाँ का जो लो था वहाँ से अभी देख सकते हैं यहाँ पर ये काफ़ी ऊपर जा चुका है। तो यहाँ पर देखते हैं 254% का रिटर्न। अभी भी ये जो थोड़ी सी गिरावट आया फिर से तेजी, तो 186% का रिटर्न, तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न दिया है इन्वेस्टर को। तो हमारा उद्देश्य सिर्फ था आपको बताना ये पीएसयू स्टॉक्स जो है काफ़ी बेहतरीन, इसमें लगातार अपर सर्किट देखने मिल रहा है, कभी लोअर सर्किट भी मिल रहा है। तो आपको इसके बारे में थोड़ा सा मतलब जागरूक करना था कि आप स्टॉक मार्केट में हो रहे लगातार जो ट्रेंडिंग में स्टॉक्स, अभी ये स्टॉक काफ़ी ट्रेंड कर रहा है, तो उसके बारे में आप जागरूक रहें, उसके बारे में जानें। तो ये तो हमारा हो गया पीएसयू सेक्टर का एक मतलब कंपनी है जो कि फार्मा प्रोडक्ट बनाती है, जिंक टैबलेट हो गया, अस्थामा हो गया, जो भी ये रिलेटेड है। साथ साथ ही आपको यह बता दें, पोलियो वैक्सीन भी यही कंपनी बनाती है। जो हमारे इंडिया का पोलियो वैक्सीन है वो यही कंपनी बनाती है। तो बहुत सारे फार्मा प्रोडक्ट हैं जो इसे बनाती है। तो अब तो पोलियो वैक्सीन बनता नहीं है क्योंकि पोलियो मुक्त हो गया हमारा देश। अब हम चलिए इसके बैलेंस शीट को देख लेते हैं और जो डिफरेंट डिफरेंट रेशियो है जिसके आधार पर हम स्टॉक को जज करते हैं, तो क्या इस स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए या नहीं, तो इसके बारे में हम जानेंगे अब आगे और इसके सारे डिफरेंट डिफरेंट जो रेशियो है, पैरामीटर्स है, उसको देखेंगे। तो एक कंपनी का वैल्यूएशन सबसे पहले देख लेते हैं। तो कंपनी का वैल्यूएशन यहाँ देख सकते हैं, मार्केट कैप है 71 करोड़, बहुत ही छोटा सा एक माइक्रो कैप कंपनी है मार्केट कैप के आधार पर, लेकिन जो गवर्नमेंट का सिक्योरिटी है इसके पीछे है। तो earning पर शेयर देख सकते हैं 1 रुपये 68 पैसा है EPS, तो ट्रेलिंग 12 मंथ 12 महीने में, तो ये तो काफ़ी अच्छा है। बुक वैल्यू कंपनी का 2.32 है, book price to book value ratio, तो बुक वैल्यू भी कंपनी का काफ़ी बेहतरीन है। इसके बाद हम कारपोरेट एक्शन देख लेते हैं, क्या कंपनी का भी डिविडेंड पे की है। तो 2002 में कंपनी डिविडेंड पे की वो 0%। चलिए, तो डिविडेंड कंपनी पे नहीं करती है, bonus भी नहीं दिया है, स्प्लिट भी नहीं हुआ है। अब उसके बाद फाइनेंशियल देख लेते हैं कंपनी का। तो फाइनेंशियल में यहाँ देख सकते हैं कंपनी का जो सेल्स है लगातार उतार चढ़ाव इसमें आया है, कभी सेल्स बढ़ा है कभी घटा है, लेकिन कंपनी ओवरऑल हमेशा निगेटिव में प्रॉफिट रहा है, मतलब कंपनी हमेशा लॉस दी है, क्योंकि इसका एक्सपेंडिचर देखिएगा काफ़ी हाई। जब सेल्स काफ़ी बढ़ा तो इसका देख सकते हैं एक्सपेंडिचर भी काफ़ी बढ़ गया, जिसके कारण कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो लॉस में बदल गया। तो कोई प्रॉफिट मेकिंग कंपनी ये नहीं है। उसके बाद हम देख लेते हैं इसके अलग अलग जो रेशियोज है, तो आप इसके रेशियो को देख सकते हैं। ये हमारा रेशियो है कंपनी का, जिसमें हमने आपको कम से कम 10 पैरामीटर्स आपको बताए थे जो कि देखना चाहिए। तो मैनेजमेंट तो गवर्नमेंट कंपनी है, PSU company है, तो मैनेजमेंट तो आप जानते हैं कि इसमें गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है, तो डिफॉल्ट रेशियो 0 है। उसके बाद जो बेसिक earning पर शेयर है देखते हैं निगेटिव रहा है हमेशा, एक बार सिर्फ पॉजिटिव यहाँ पे हुआ है, तो ये तो निगेटिव हो गया। अब नीचे चलते हैं, नेट प्रॉफिट पर शेयर देखते हैं, वो भी जीरो निगेटिव में है। उसके बाद नीचे चलते हैं तो डेप्ट इक्विटी रेशियो देखते हैं 1.05 का है, मतलब कंपनी के ऊपर डेप्ट भी है। उसके बाद अगला आप कैश earning रिटेंशन रेशियो, जो भी यहाँ पर रेशियो है, आप रिटर्न ऑन इक्विटी देख सकते हैं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देख सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड -14 में है, यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी -18 में है, मतलब ये कहीं एक तरह से 19 है, ये भी एक तरह से रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये भी 15 है। तो काफ़ी सारी चीज़ें जो कि निगेटिव है। उसके बाद हम इसके बात कर लेते हैं बैलेंस शीट का, कंपनी का बैलेंस शीट कैसा है। तो यहाँ पर आ गए हैं हम कंपनी के बैलेंस शीट पर। कंपनी का बैलेंस शीट पर रिजर्व देख लीजिए निगेटिव में है, मतलब कंपनी के पास कोई रिजर्व नहीं है। उसके बाद सिक्योर्ड लोन, अनसिक्योर्ड लोन है कंपनी के ऊपर देख सकते हैं, तो 32 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेप्ट भी है। उसके बाद कंपनी का बुक वैल्यू देख लेते हैं, कंपनी का बुक वैल्यू क्या हुआ है। तो कंपनी का बुक वैल्यू यहाँ पर देख सकते हैं लगातार डिक्रीज किया है, तो 7 रुपीज़ थी 7.10 इतना का बुक वैल्यू है। तो बुक वैल्यू कंपनी का काफ़ी डिक्रीज हुआ है। तो कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो कि फेवर में है।
सिर्फ एक ही चीज़ फेवर है कि आपका मैनेजमेंट जो है वो गवर्नमेंट है, तो आप चाहे तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं या चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। अगर इन्वेस्ट भी करना है इसमें कभी भी तो हमें लगता है इसका जो प्राइस है आपको 10 रुपीज़ से अधिक कभी इसमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, मतलब 10 रुपया के अधिक प्राइस पर। और इसमें इन्वेस्ट करें तो आप 200-300 रुपया इन्वेस्ट कर सकते हैं, मतलब उतना जितना कि आप पान खा के ख़त्म कर देते हैं, चाय पी लेते हैं जितने रुपया का, मतलब जितने का आप चॉकलेट खा लेते हैं, तो उतना ही रुपया इन्वेस्ट कर लें, मतलब उतना ही कैपिटल का रिस्क लें जितना कि आप सह सकते हैं। वो कैपिटल आपका ख़त्म भी हो जाए, जीरो भी हो जाए, तो आप उसको मतलब सहन कर लें, आपके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं उसका पड़े, तो उतना ही कैपिटल आपको इसमें इन्वेस्ट करनी चाहिए। काफ़ी ट्रेंडिंग स्टॉक्स है, इसलिए मैंने भी आपको बता दिया। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो थोड़ा आपको समझने में, निर्णय लेने में हेल्पफुल लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा लेना है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।